मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel Aftab study classes में। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन बच्चों ने प्राविधिक कला से इंटरमीडिएट की परीक्षा पास कर ली है या जो पास करने वाले हैं, वे टीजीटी से आर्ट सब्जेक्ट के teacher किस तरीके से बन सकते हैं, इसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए होती हैं, तो प्रत्येक चीज़ के बारे में अच्छे तरीके से यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो पूरी वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा और यहाँ पर आप समझ जाएंगे, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं। टीजीटी, इसकी फुल फॉर्म होती है ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर, ठीक है। और इससे आप लोग किस सब्जेक्ट के teacher बनने वाले हैं, आर्ट मतलब कला विषय के, ठीक है। तो समझिएगा, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि इसके लिए योग्यता क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो योग्यता के बारे में आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है। तो योग्यता में क्या है, सबसे पहली बात तो ये है कि आप लोगों ने यूपी बोर्ड से, ठीक है, यूपी बोर्ड से क्या किया हो, प्राविधिक कला, ठीक है, यूपी बोर्ड से प्राविधिक कला विषय से क्या किया हो, इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की हो। तो समझिएगा आप लोग, सबसे पहला क्या पॉइंट आपका है कि यूपी बोर्ड से प्राविधिक कला सब्जेक्ट में जो है आपने इंटर किया हो। अब कुछ लोग क्या करते हैं, रेगुलर करते हैं, कुछ प्राइवेट, चाहे रेगुलर हो चाहे प्राइवेट हो, कोई समस्या वाली बात नहीं है, ठीक है। इसके साथ में और क्या होना चाहिए, तो इसके साथ में आपको स्नातक और होना चाहिए। स्नातक का मतलब ग्रेजुएशन, ठीक है, स्नातक का मतलब क्या, ग्रेजुएशन। अब बारी आती है कि ग्रेजुएशन किस सब्जेक्ट से होना चाहिए, तो आपका ये किसी भी विषय से हो, ठीक है, मैं आपको आपको लिख रहा हूँ, ठीक है, किसी भी विषय से आपने स्नातक किया हो, मतलब चाहे आपने बीए किया हो किसी सब्जेक्ट से, चाहे आपने बीएससी किया हो, चाहे बीकॉम किया हो, ठीक है, तो आपने स्नातक का जो कोर्स तीन साल का होता है वो आपने कर रखा हो, ठीक है। तो बात समझ गए, यूपी बोर्ड से प्राविधिक कला में आपने इंटर की परीक्षा पास की हो, प्राइवेट रेगुलर से कोई प्रॉब्लम यहाँ पर आपको नहीं होगी। और स्नातक परीक्षा मतलब ग्रेजुएशन जो आपने किया हो वो किसी भी विषय से किया हो, चाहे आपने बीए किया हो, चाहे बीएससी किया हो, चाहे बीकॉम किया हो, ठीक है, इससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो ये आपकी क्वालिफिकेशन इतनी आपके पास होनी चाहिए। तो अभी अगर आप लोगों ने सिर्फ प्राविधिक कला से इंटर किया है, आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ है, तो बस आप लोग ग्रेजुएशन को कंप्लीट कर लीजिएगा फटाफट से, ठीक है। और उसके बाद आप लोग इसके योग्य हो चुके हैं। इसके लिए अब बारी आती है बीएड की, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा कि जो आपका बीएड होता है, बैचलर ऑफ एजुकेशन, ठीक है, तो ये आपको नहीं चाहिए, ठीक है। बात को समझ गए आप लोग। यहाँ पर बीएड करने की आवश्यकता नहीं होती है और ये सिर्फ आर्ट के सब्जेक्ट में ही ऐसा होता है। बाकी आप किसी भी सब्जेक्ट से अगर टीजीटी से टीचर बनेंगे तो आपको बीएड कंपलसरी होता है सभी में। लेकिन सिर्फ इसमें क्या होता है कि प्राविधिक कला से आप इंटर कर लें और उसके बाद में आप ग्रेजुएशन कर लें, और वो भी किसी भी साइड, मतलब बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी कर लें आप, बस आप जो है इसके योग्य हो चुके हैं, बीएड की आवश्यकता नहीं है। इतनी बात आप सभी की क्लियर, मतलब क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब योग्यता तो हो चुकी है, उसके बाद बात करते हैं आगे कि अगर हम इसके योग्य हैं तो हमें पेपर वगैरह के बारे में थोड़ा बता दीजिएगा। तो पेपर के बारे में आप सुन लीजिएगा। सबसे अच्छा फ़ायदा और यहाँ पर क्या होने वाला है कि जो आपका पेपर होगा वो सिर्फ एक पेपर आपका होगा, ठीक है। कितने पेपर होंगे? सिर्फ एक पेपर होगा। अब आगे समझिएगा, इस पेपर में कितने प्रश्न आएंगे। तो इस पेपर में आपको मिलेंगे 125 प्रश्न, ठीक है, 125 प्रश्न मिलेंगे और 125 प्रश्न होंगे 500 अंक के, ठीक है। 125 प्रश्न मिलेंगे, 500 अंक के होंगे। मतलब क्या है कि एक जो आपका प्रश्न है वो कितने का होगा? 4 अंक का हो जाएगा, ठीक है। एक कितने का होगा? 4 अंक का होगा। और बात की जाए निगेटिव मार्किंग की, कि निगेटिव मार्किंग तो निगेटिव नहीं है। बात की जाए इंटरव्यू की, ठीक है, तो इंटरव्यू की बात की जाए तो ये भी नहीं है, ठीक है, इंटरव्यू ये भी नहीं है। तो सिर्फ क्या है, केवल आपको एक पेपर क्वालिफाई करना होगा। 125 प्रश्न होंगे, 500 नंबर के होंगे। एक प्रश्न आपका कितने नंबर का होगा? आपका 4 नंबर का होगा, ठीक है। और निगेटिव मार्किंग ये भी नहीं है। आप इंटरव्यू की बात करें तो ये भी अब खत्म हो चुका है टीजीटी से, अब सिर्फ PGT में इंटरव्यू आपका है अभी। तो यहाँ तक आप लोग बात को समझ गए होंगे, ठीक है। समय कितना इसके लिए मिलता है आपको है, ठीक है। टाइम की अगर बात कर लें तो इसके लिए आपको समय मिलता है, ठीक है, 2 घंटे का, ठीक है। 2 घंटे का आपको टाइम मिलेगा कि 2 घंटे में आपको 125 प्रश्न सॉल्व करने होते हैं। प्रश्न होंगे कैसे? तो ऑब्जेक्टिव होंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव का मतलब तो आप समझ रहे हैं ना कि आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, ए बी सी डी, इनमें से कोई एक सही होगा तो उसी को आपको जो है आपको ओ एम आर सीट मिलेगी, उसी में आपको वो सही करना होगा, ठीक है। तो इतनी बात को आप सभी लोग समझ चुके हैं। अब कुछ बच्चों क्या होता है सिस्टम है कि उनका स्नातक ग्रेजुएशन वगैरह वो मतलब चल रहा होता है, साथ में प्राविधिक क्लास इंटरव्यू कर लिए हैं। अब बारी आती है कि फॉर्म तब भी नहीं पड़ता है, तो ऐसी कंडीशन होती है एज को लेकर। तो एज भी आप देख लीजिएगा, ठीक है। एज आपको चाहिए इसमें है 21 वर्ष, ठीक है। जब आपका नोटिफिकेशन आए तो आप समझ लीजिएगा, या तो जनवरी से बताएंगे, 1 जनवरी से या 1 जुलाई से, तो आप समझिएगा 21 वर्ष आपकी एज होनी चाहिए। तो अगर आप लोगों की एज अभी थोड़ी कम है, मान लीजिए 20 वर्ष का कोई है, 19 वर्ष का है, तो आपके पास अभी अच्छा टाइम है, 1 साल 2 साल, क्योंकि कम से कम अगर आप 2 साल इसकी तैयारी में लगे होंगे, लगातार आप इसमें लगे रहेंगे 2 साल के लिए, तो सिलेक्शन आप निश्चित रूप से पालेंगे, ठीक है। और आगे ये डिपेंड करता है कि वैकेंसीज कितनी आती हैं, कभी ज़्यादा आती हैं कभी कम आती हैं, ठीक है। फिलहाल हमने आपको पूरी बात बता दी यहाँ पर है कि आपकी योग्यता, योग्यता क्या थी, प्राविधिक कला से आपने इंटर की परीक्षा पास कर ली है और स्नातक आपका होना चाहिए, ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से, बीएससी, बीए, बीकॉम कुछ भी, या इसके अलावा जो भी आपका स्नातक मतलब जो भी डिग्री आप कर सके जिसमें स्नातक के बराबर जिसकी वैल्यू हो तो वो इसमें मान्य होगी। बीएड कंपलसरी इसमें नहीं, मतलब बीएड तो इसमें चाहिए ही नहीं है, ठीक है। इतने से ही आपका काम चल जाएगा। एक पेपर होगा, 125 प्रश्न, 500 नंबर का, मतलब एक प्रश्न 4 अंक का, निगेटिव भी नहीं है, इंटरव्यू भी नहीं है। समय आपको 2 घंटे का मिलेगा। आपको ऑब्जेक्टिव रूप में प्रश्न मिलेंगे इस तरीके से, कोई एक सही होगा। और आपकी एज कितनी होनी चाहिए, 21 वर्ष आपकी एज हो जानी चाहिए, ठीक है। सैलरी भी तो इसमें बहुत अच्छी है, ठीक है। सैलरी की स्टार्टिंग अगर बताएं आपको तो 44,900 से अधिकतम कितनी तक आपकी जा सकती है, 1,42,400, ये इसकी सैलरी। इसके अलावा और होता है पे लेवल और ग्रेड पे, ये भी बहुत ज़्यादा ज़्यादा है, ठीक है। ग्रेड पे आपका 4600 इसमें है, तो आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप समझिएगा। तो बस अच्छी तरीके से अगर आप तैयारी करेंगे तो निश्चित रूप से आप सफल होंगे, इसमें आपको कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग पूरी बात, बात को अच्छी तरीके से समझ गए होंगे, ठीक है। चैनल पर यदि आप लोग पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।